सेक्शन 7 सेक्सुअल असॉल्ट पे एक केस आया था जिसका नाम बोला गया था skin to skin contact. Rough कर देते हैं एक बार, ध्यान से सुनिएगा साथियों। अब हम लोग एक नए एक्ट, नया एक्ट जो आपका आया था 2012 में pocso act, उसी से संबंधित एक आपका केस लैंडमार्क जजमेंट आया था जिसने इंडिया में हाहाकार मचा दिया था, जिसका नाम था Satish Ragde versus state of Maharashtra, 2021 का सुप्रीम कोर्ट का सबसे बड़ा केस। इस केस को किस नाम से जाना जाता है? Skin to skin contact case के नाम से इसको जाना जाता है। क्यों skin to skin contact नाम दिया गया, आगे आपको पता चलेगा। इस केस में इतना गलत इंटरप्रिटेशन लॉ का किया गया जो कि मेरे हिसाब से पूरे भारत के इतिहास में इतना गलत इंटरप्रिटेशन कभी नहीं हुआ। अब क्यों किया गया, किस मानसिकता से किया गया, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में देंगे। लेकिन यहां पर मैं आप सभी को बताना चाहता हूं यह केस क्यों फेमस हुआ, Satish Ragde versus state of Maharashtra. देखिए इसकी कहानी। This is the case of Nagpur bench of Bombay High Court. Bombay High Court के नागपुर बेंच का यह मामला था साथियों, ठीक है। यह bombay high court के नागपुर बेंच का मामला है। इस केस में क्या हुआ, एक्यूज ने एक 12 ईयर ऑफ चाइल्ड, 12 साल की बच्ची के साथ ग्रोपिंग किया। अब ग्रोपिंग क्या होता है काफी लोग नहीं जानते हैं, तो इसके बताने के लिए समझेगा। ग्रोपिंग किया मतलब 12 साल की बच्ची के साथ groping, it means he touches breast of the child. He touches मतलब वह गंदा व्यक्ति ने उस बच्ची के ब्रेस्ट को टच किया विदाउट रिमूविंग हर क्लोथ्स। कपड़े पहने हुए थे, कपड़े ऊपर से बस ब्रेस्ट को टच किया, मतलब कपड़े के ऊपर से टच किया। पॉइंट टू बी नोटेड, इसको एकदम ब्रॉड माइंड से पढ़ना है। जिसका इंटेंशन अगर ऐसा गंदा है तो यहां पे मत पढ़े, लेकिन आपको बता दूं मैं, इसका ब्रॉड इंटेंशन के साथ पढ़ना पड़ेगा, एक एक कीवर्ड इसमें डिस्कस होगा। तो बच्ची कपड़े पहने हुई थी, उस कपड़े के ऊपर से ब्रेस्ट को उसके प्रेस किया गया, जिसे हम कहते हैं इंग्लिश में ग्रोपिंग। अब आगे की बात, Justice Pushpa Ganediwala said in this case, उस समय जो जस्टिस थी इस केस को डील कर रही थी उनका नाम था जस्टिस पुष्पा गनेडीवाला। उन्होंने क्या कहा, clothes has not been removed, कपड़े तो हटाए नहीं गए थे। No skin to skin contact, क्या उस अपराध जिसको आप अपराधी बोल रहे हैं उसका उस बच्ची से स्किन से स्किन टच हुआ क्या? नहीं हुआ, सिर्फ कपड़े थे, ऊपर कपड़े थे ना। आगे की बात करते हैं, no sexual assault under section 7 of POCSO act. इसलिए जस्टिस ने क्या कहा, पुष्पा गनेडीवाला ने अपने क्या तर्क दिए कि भैया ये तो सेक्शन 7 का अपराध ही नहीं है। बोलो क्यों अपराध नहीं है दो? अरे क्यों अपराध नहीं है? क्योंकि कपड़े थे बीच में। अपराध तब होता सेक्शन 7 का जब वो डायरेक्ट टच करता ब्रेस्ट को, इतना गंदा इंटरप्रिटेशन आई होप किसी ने नहीं किया होगा। मैं इनजस्टिस का सम्मान करता हूं, मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं लॉ की इंटरप्रिटेशन की बात कर रहा हूं। This is the bad interpretation of law, या हम कह सकते हैं रॉन्ग इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉ। आगे की बात, accused is punishable, punished only under IPC. उस केस में यह तर्क दिए गए कि जो अपराध तो इसने किया है बट छोटा अपराध है। छोटा कौन सा अपराध है? इन्होंने बोला कि यह इंडियन पीनल कोड के अंदर तीन सौ चौवन का अपराध है, pocso act नहीं लगेगा, क्योंकि pocso act लगा तो रेला जाएगा, मतलब pocso act लग गया तो लंबा जेल में जाएगा, तो अरे फांसी तक की सजा होगी। क्यों? सेक्शन सिक्स में एग्रावेटेड में भी जा सकता है। देखिए, तो बोला गया ये तीन सौ चौवन का अपराध है। अब तीन सौ चौवन का अपराध होता क्या है? Outraging the modesty of a women, मतलब लज्जा भंग करने वाला अपराध। क्या यह लज्जा भंग हुई है दोस्तों? नहीं, यहां बहुत गंदा काम हुआ है। तो ये तीन सौ चौवन का अपराध बता के इसको हटा दिया। सेक्शन का नैरो इंटरप्रिटेशन किया गया, मतलब ब्रॉड इंटरप्रिटेशन नहीं किया गया, इसका नैरो इंटरप्रिटेशन किया गया। इस जजमेंट के अगेंस्ट में क्या हुआ? नेशनल, अब इसका नैरो इंटरप्रिटेशन है, इसका बहुत बवाल चला पूरे इनका, मतलब बता दूं आपको कि इस, इस डिसीजन का हर जगह पर बुराई हुई। फिर इसके बाद कई लोग इसके अगेंस्ट में आए। इवन जब इसका डिसीजन आया ना, तब यहां तक की बात बता दूं, जब इन्होंने ये बोला तीन सौ चौवन का अपराध है, उस समय क्या हुआ दोस्तों पता है आपको? उस समय पूरे भारत में इस बात की बहुत चर्चा, न्यूज चैनल पे चर्चा कि कैसा डिसीजन है, लेकिन कोई खुल के विरोध नहीं कर पाता था क्योंकि जस्टिस की बात थी, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट से डरते हैं लोग। ठीक है, दो हज़ार इक्कीस का केस है। तो इसमें क्या हुआ, इसमें मामला जब आगे बढ़ा तो एक कार्यकर्ता थी, पॉलिटिकल पार्टी से भी जुड़ी हुई थी कोई, और बेसिकली वो एक सामाजिक कार्यकर्ता थी, आई होप गुजरात की ही थी, सोशल वर्कर बिल्कुल। उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो भी जिनके भी ऑफिसेस थे, जिन जिन्होंने ये बात बोली थी, उनके ऑफिसेस, उनके घर पर, ऐसा कहा जाता है, मैं ऐसा क्लेम नहीं कर रहा हूं, बात को समझे। उन्होंने क्या किया, सेफ्टी के पैकेट्स, कॉन्डम्स के पैकेट्स सभी ऑफिसेस पर भेज दिए। सोशल वर्कर ने बोला कि क्या अगर सेफ्टी को यूज करते हुए रेप किया जाए तो रेप होगा क्या? तो अब आप कहते हो हां रेप है, तो यहां पर यह गलत क्यों नहीं है? रेप अगर सेफ, अगर दस्ताने पहन लिए जाए, पूरा जूरा पहन के और सेफ्टी यूज कर ली जाए, तो क्या वो रेप में नहीं आएगा? उस सोशल वर्कर ने तर्क दिया और ये कदम उसने इतना बड़ा उठा लिया जिसको न्यूज चैनल्स में भी कवर किया गया। तब सबकी नींद खुली, मामला ने तूल पकड़ लिया, बर्निंग न्यूज हो गई है। फिर क्या हुआ, इस जजमेंट के अगेंस्ट में कुछ नेशनल कमीशन ऑफ वुमेन, जो नेशनल कमीशन थी वुमेन की, वो आई और अटॉर्नी जनरल फॉर इंडिया ने पिटीशन फाइल किया सुप्रीम कोर्ट में।
अब केस का नाम बन गया सतीश रगड़े वाला जो केस था उसका नाम क्या बन गया? Attorney general for India versus Satish and another, Satish and another, 2021। Yes और नो? इस केस से बात आगे चली। In this case Supreme Court said, इस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने क्या कहा? बहुत बुराई करी सर्वोच्च न्यायालय ने डिसीजन की। बोला there is no need of skin to skin contact, कोई जरूरत नहीं है। ये किसने कह दिया कि skin to skin contact होगा तो ही अपराध होगा? भाई डायरेक्ट टच इनडायरेक्ट टच दोनों इंक्लूड होगा। सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्ट बात बोली। दूसरी बात सुप्रीम कोर्ट ने बोली, it should be seen that sexual intent है या नहीं। पहला, डायरेक्ट कांटेक्ट हो या नहीं हो तो भी अपराध है। दूसरा, हमें सेक्सुअल इंटेंट को देखना है, अगर कोई टच करता है तो बिल्कुल उसका सेक्सुअल इंटेंट था। दूसरी बात, there should be sexual intent, yes. अब यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि no physique, no skin to skin contact, इसकी जरूरत नहीं है। हां, सिर्फ सेक्सुअल इंटेंट अगर है तो दैट इज सफिशिएंट, उसको अपराध सेक्शन 7 में मान लिया जाएगा। और सुप्रीम कोर्ट ने एक बात बोली कि भैया skin to skin interpretation POCSO act के ऑब्जेक्ट को खत्म कर देगा। अगर हम लोग इस तरह से इंटरप्रिटेशन करने बैठ गए ना कि भाई skin to skin हुआ कि नहीं हुआ, कपड़े हटा के किए कि नहीं किए, मतलब ऐसा इंटरप्रिटेशन कौन करता है जी? ऐसा इंटरप्रिटेशन किए तो pocso act बनाया ही क्यों, हटाओ इसको। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि pocso act के ऑब्जेक्ट को ही फिनिश मत करिए ऐसा गंदा इंटरप्रिटेशन करके। You have to interpret logically man, okay. आगे चलो।